हाय बच्चों, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है GURUJI ENGINEERING Drawing में। हम आपको पढ़ा रहे हैं जो बच्चे फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले चुके हैं, आपके पास फर्स्ट ईयर में एक कॉमन सब्जेक्ट होता है engineering drawing फर्स्ट। आपने किसी भी ब्रांच में पॉलिटेक्निक में एडमिशन लिया हो तो आपके पास कॉमन रहेगी engineering drawing first. Engineering drawing first का आपका ये थर्ड लेक्चर है। इससे पहले ऑलरेडी मैं दो लेक्चर प्रोवाइड आपको कर चुका हूँ, ये थर्ड लेक्चर है और जहां से हम आपका नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। आज इस चैप्टर स्टार्ट करेंगे scale. scale को हम क्या बोलते हैं? मापनी। ठीक है, तो हम आज आपको scale की डेफिनेशन बताएंगे और scale क्यों जरूरी है आपको समझनी, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। ठीक है, चलिए हम यहाँ पर बात करते हैं scale. scale को हम क्या बोलते हैं? मापनी। देखो, मापनी का यानी कि scale का engineering Drawing में एक अपना विशेष महत्व है। किसमें? scale का engineering Drawing में एक अपना विशेष महत्व है। scale का विशेष महत्व क्यों है वो जमा समझना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना scale यानी कि बिना मापनी के आप कोई भी ड्राइंग ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा, इसलिए हमने यहाँ पर इसकी डेफिनेशन भी उसके बारे में भी लिखा है यहाँ पर कि क्यों जरूरी है scale आपके लिए। एक engineering Drawing में एक इंजीनियर के लिए scale समझनी क्यों बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए यहाँ पर बात करते हैं scale के बारे में। scale मैं आपको बता चुका हूं कि engineering Drawing में एक अपना विशेष महत्व रखती है। क्यों विशेष महत्व रखती है? क्योंकि कोई भी ड्राइंग, कोई भी ड्राइंग आप जब ड्राइंग शीट पर ड्रॉ करते हैं, पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि ड्राइंग शीट क्या होती है। ठीक है, मैं बात कर रहा हूं यहां पर, कई बार आप, बार बार आपको ये वर्ड मैं यूज करूंगा ड्राइंग शीट। ठीक है, ये वर्ड मैं बार बार यूज करूंगा ड्राइंग शीट। ठीक है, ड्राइंग शीट का यानी कि ड्राइंग तो आप समझते हैं, ड्राइंग तो आप समझते हैं कि ड्राइंग क्या होती है। ड्राइंग क्या होती है? जब हम कोई भी आरेखन बनाते हैं, ड्राइंग को क्या बोलते हैं हम? आरेखन। जब हम कोई भी ड्राइंग ड्रॉ करते हैं तो हम किस पर करते हैं? अभी तक आप पढ़ के आ रहे थे, क्या पढ़ के आ रहे थे आप? चार्ट पेपर पढ़ते हो। ठीक है, तो ये चार्ट पेपर की एक अच्छी क्वालिटी होती है। चार्ट पेपर पर ही आप ड्राइंग ड्रॉ करते हो ना, अब तक नाइन टेंथ ट्वेल्थ में जो भी आपने ड्राइंग बनाई है वो एक चार्ट पेपर बना पर ड्राइंग करते ड्रॉ करते आ रहे थे, तो उसी का नाम यहाँ पर आप क्या पढ़ेंगे? ड्राइंग शीट। तो वो जो चार्ट पेपर होता है वो अच्छी क्वालिटी का चार्ट पेपर होता है। ड्राइंग शीट में जो हम यहाँ पर पेपर यूज करते हैं engineering Drawing में, उसकी क्वालिटी अच्छी होती है। ठीक है, ड्राइंग शीट के बारे में भी हम आपको यहाँ पर आगे एक्सप्लेन कर देंगे। ठीक है, जब कोई भी ड्राइंग आप ड्राइंग शीट पर ड्रॉ करते हैं, जब कोई भी ड्राइंग, मैं scale के बारे में यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि scale समझाने की वो कर रहा हूँ मैं आपको कि scale के बारे में आप समझ सके। क्या है, हम कोई भी ड्राइंग किस पर ड्रॉ करेंगे? ड्राइंग शीट पर। यहां तक तो क्लियर है। अब देखो यहां पर scale का क्या महत्व आ जाता है, scale का यानी कि मापनी का क्या महत्व आ जाता है। भाई ड्राइंग तो हम ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर ही सकते हैं, कोई भी ड्राइंग ड्रॉ करवा लो हम ड्रॉ कर देंगे, बट यहां पर scale की क्या इंपॉर्टेंस है वो समझना जरूरी है। देखो, जब आप किसी भी एक शहर का कोई सिटी है, कोई सिटी है, कोई सिटी है, कोई शहर है, उस शहर की ड्राइंग, उस शहर की ड्राइंग ड्राइंग शीट पर ड्रॉ करेंगे। अब शहर तो बहुत बड़े होते हैं, ठीक है, कोई छोटे भी शहर होते हैं, कोई बहुत बड़े भी शहर होते हैं। तो एक शहर की पूरी आप ड्राइंग एक्चुअल यानी कि वास्तविक ड्राइंग ड्रॉ कर सकते हैं, नहीं ड्रॉ कर सकते ना। यानी कि एक ड्राइंग शीट है, जैसे एक चार्ट पेपर है, एक चार्ट पेपर पर आपको बोल दिया कि इस शहर की या इस सिटी की ड्राइंग ड्रॉ कीजिए इस ड्राइंग शीट पर, तो आपको किसकी आवश्यकता पड़ेगी? अब पता लग रहा है कि वो जो शहर है वो शहर है आपका हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर का है, ठीक है, जो उसका एरिया है हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर एरिया का है। तो हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर के एरिया की क्या आपको ड्राइंग शीट लेनी पड़ेगी? नहीं, आप उसी ड्राइंग शीट पर, आप उस छोटी सी ही ड्राइंग शीट पर जो आपकी ड्राइंग शीट होती है, ठीक है, ए टू वो साइज हम पढ़ा देंगे, ए टू साइड की ड्राइंग जो ड्राइंग शीट होती है उसी पर आप पूरी की पूरी सिटी का मैप, ठीक है, या उसकी ड्राइंग ड्रॉ कर देते हैं। और वो हम किसकी हेल्प से करते हैं? मापनी की हेल्प से करते हैं। क्यों? देखो, मापनी की हेल्प से क्या करते हैं, यहाँ पर एक शहर, एक शहर जो है वो उसका एरिया बहुत बड़ा है, तो हम इस एरिया को मापने की हेल्प से छोटा कर देते हैं, इस एरिया को मापने की हेल्प से छोटा कर देते हैं, हम ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर देते हैं। जैसे मैं कर देता हूं, यहां पर मैं कर देता हूं कि मैंने माना, मैं मान लेता हूं, माना scale में मैंने माना कि एक स्क्वायर किलोमीटर, एक स्क्वायर किलोमीटर आपका वन एम एम स्क्वायर के है, ठीक है, एक square kilometre one M M square kilometre के आपके, यानी कि एक स्क्वायर किलोमीटर को आप एक स्क्वायर किलोमीटर को एक एम एम के द्वारा दर्शा दिया। तो आप जब ड्राइंग शीट पर इतनी छोटी सी लाइन ड्रॉ करेंगे कि आपने ये लाइन ड्रॉ करी एक एम एम की, तो आपने कितना एक किलोमीटर दर्शा दिया। तो ये हम किसकी हेल्प से कर पाए हैं? मापनी की हेल्प से। हमने किसकी हेल्प ली है? मापनी की हेल्प ली है कि हम एक, एक स्क्वायर किलोमीटर को एक एम एम में दर्शा रहे हैं। कितने में? एक एम एम में दर्शा रहे हैं। तो ये हम क्या करते हैं कि scale की हेल्प से, scale की हेल्प लेकर हम किसी भी ड्राइंग को ड्रॉ कर सकते हैं, चाहे वो कितनी भी छोटी ड्राइंग हो या पूरे भारत की ड्राइंग हो। तो क्या होगी, हम मापनी की सहायता से उसकी ड्राइंग को ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर सकते हैं। वहां पर हम क्या scale एज्यूम करेंगे। मैंने यहां पर क्या एज्यूम की है, यहां पर मैंने scale एज्यूम की है, scale यानी कि मापनी एज्यूम की है। तो हम मापनी एज्यूम करेंगे, जैसे हम पूरे भारत का नक्शा किस पर ड्रॉ करना चाहते हैं, ड्राइंग शीट पर ड्रॉ करना चाहते हैं, तो हम ऐसे ही मापनी मान लेंगे कि hundred kilometre, hundred kilometre is equal to one M M या two hundred kilometre is equal to one M M. और जब हम इस नक-, इस पर पूरा का पूरा मैप ड्रॉ करेंगे तो वो हमें दर्शाएगा कि एक एम एम, एक, एक एम एम हंड्रेड किलोमीटर को दर्शा रहा है। तो इस प्रकार से हम ड्राइंग बनाते हैं। जैसे जैसे कि अब हम यहाँ पर बात करें, आपको बोल दिया गया एक कुतुब मीनार है, एक कुतुब मीनार है और कुतुब मीनार की आपको ड्राइंग ड्रॉ करनी है, आपको कुतुब मीनार की ड्राइंग ड्रॉ करनी है ड्राइंग शीट पर। अब कुतुब मीनार तो काफी बड़ा है, अब कुतुब मीनार की जब आप हाइट दिखाएंगे क्या पूरी ड्राइंग शीट पर आ जाएगी? नहीं, तो वहां पर, वहां पर हमें क्या एज्यूम करना पड़ेगा, scale एज्यूम करनी पड़ेगी। जैसे हम scale एज्यूम कर लेते हैं कि ten metre, ten metre is equal to one centimetre के, तो मैंने टेन मीटर को वन सेंटीमीटर के मान लिया। अगर मैं यहाँ पर हंड्रेड मीटर, हंड्रेड मीटर की दिखाऊंगा तो हंड्रेड मीटर के लिए मुझे कितनी, कितनी लंबी लाइन खींचनी पड़ेगी, ओनली टेन सेंटीमीटर की। और टेन सेंटीमीटर की लाइन आप किस पर दिखा सकते हो, ड्राइंग शीट पर दिखा सकते हो। तो ये कार्य होता है किसका, हमारा मापनी का। किसकी हेल्प से किया हमने ये कार्य, मापनी की हेल्प से किया कि हमने हंड्रेड मीटर को टेन सेंटीमीटर के बराबर दिखा दिया, यानी कि हमने टेन सेंट, टेन मीटर को वन सेंटीमीटर के इक्वल दिखा दिया। ये किसकी हेल्प से किया हमने, ये किसकी हेल्प से किया हमने, मापनी की हेल्प से। इसलिए engineering Drawing में जब आप ड्राइंग बनाते हो तो किसकी सहायता की आवश्यकता पड़ती है आपको, scale की। जैसे आपको किसी बिल्डिंग का नक्शा बनाना है, आपको किसी बिल्डिंग का नक्शा बनाना है तो आप किसकी हेल्प लेंगे, यहां पर मापनी की हेल्प लेंगे। कोई भी बिल्डिंग का नक्शा बनाने के आप किसकी हेल्प लेंगे, मापनी की। भाई पूरी की पूरी बिल्डिंग आपकी पूरी की पूरी बिल्डिंग बनानी है, वहां पर आपको दीवार दिखानी है, ठीक है, उसकी हाइट दिखानी है, आपको तीन मीटर दिखाना है, तीन मीटर आप दीवार दिखा सकते हो किस पर, ड्राइंग शीट पर नहीं ना। तो तीन मीटर दिखाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वहां पर scale की आवश्यकता पड़ेगी। आप मानेंगे कि मैं वन मीटर बराबर एक सेंटीमीटर के मान लूं, ठीक है, एम एम की भी मान सकता हूं मैं कि वन मीटर बराबर मैं एक एम एम के मान लूं और मैं ड्राइंग ड्रॉ कर सकता हूं। तो यहां पर किसकी आवश्यकता पड़ रही है, मापनी की आवश्यकता पड़ रही है। कोई भी ड्राइंग, कैसी ड्राइंग, engineering Drawing बनाने के लिए आपको कोई ट्रांसफार्मर की ड्राइंग ड्रॉ करनी है, ठीक है, आपको कोई ट्रांसफार्मर जहां पर लगे होते हैं वो स्टेशन बनाना है, उसकी ड्राइंग ड्रॉ करनी है, तो वहां पर आपको किसकी आवश्यकता पड़ेगी, scale की, क्योंकि scale की हेल्प से ही आप कोई भी ड्राइंग, ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर सकते हैं। क्योंकि आपकी कोई भी ड्राइंग है या कोई बहुत बड़ी ड्राइंग है उसको आपको ड्राइंग शीट पर ड्रॉ करने के लिए scale की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे ही जस्ट इसके अपोजिट चले, बहुत ही छोटे छोटे, जैसे आपकी घड़ी है, जैसे आपकी घड़ी है, ठीक है, हम एक वॉच ले लेते हैं, हम एक घड़ी ले लेते हैं। एक घड़ी की आपको ड्राइंग, घड़ी के जो आपके पार्ट्स होते हैं, घड़ी के जो पार्ट होंगे उन पार्ट की आपको ड्राइंग बनानी है, ठीक है, वही सारी चीजें मैंने यहाँ पर लिखी भी है, ठीक है, वही डेफिनेशन है। घड़ी के पार्ट होते हैं बहुत ही आपको बहुत छोटे-छोटे दिखाई देंगे। अगर आपको उसकी, अब ये आपकी ड्राइंग शीट है, अब ये आपकी ड्राइंग शीट है, ठीक है, हम मान लेते हैं ये आपका जो चार्ट पेपर है ये आपकी ड्राइंग शीट है। अब इस पर आपको घड़ी के पार्ट्स ड्रॉ करने हैं, घड़ी के कुछ पार्ट ऐसे होते हैं बिल्कुल छोटे-छोटे होते हैं, अब उनको आपने दिखा दिया ऐसे, तो आ, कैसे पता लगेगा, तो हम छोटे पार्ट को भी बड़ा कर सकते हैं, घड़ी के छोटे पार्टों को भी बड़ा करके दिखा सकते हैं। किसकी हेल्प से, scale की हेल्प से, scale की हेल्प से कि कोई भी उसका पार्ट है, ऐसे कोई एक पार्ट है, ऐसे कोई एक पार्ट है, तो आप क्या करेंगे, आप मान लेंगे, कि one M M is equal to कितना, फाइव सेंटीमीटर के। तो जब आप one M M five centimetre के, आपको घड़ी का पार्ट दिखाना, one M M is equal to five centimetre, यानी कि छोटे को आपने ज्यादा मान लिया। तो अब आप यहाँ पर फाइव सेंटीमीटर की लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे, फाइव सेंटीमीटर की। तो आप ऐसा फाइव सेंटीमीटर कुछ भी ऐसा कोई भी पार्ट होगा, कुछ भी ऐसा पार्ट होगा घड़ी का, तो आप उसको बड़ा करके दिखा सकते हैं। यानी कि scale की हेल्प से, scale की हेल्प से हम किसी भी छोटी ड्राइंग को बड़ी ड्राइंग बना सकते हैं और किसी भी बड़ी ड्राइंग को बड़ी ड्राइंग को छोटी ड्राइंग में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो वो हम किसकी हेल्प से करते हैं, scale की हेल्प से। अब यहाँ पर हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, मैंने यहाँ पर जो लिखा है उसके बारे में पढ़ेंगे और एक्सप्लेन करता मैं आपको चलूंगा साथ ही साथ। ठीक है, एक्सप्लेन करता मैं चलूंगा साथ के साथ। यहाँ पर आपको कुछ समझ में आया कि हम ड्राइंग से scale की क्या हेल्प होती है, scale की हेल्प से हम क्या कोई भी किसी भी शहर के, किसी भी बिल्डिंग के, कोई भी मल्टीप्लेक्स बिल्डिंग हो या कोई मॉल बनना हो, ठीक है, तो उसकी बड़ी ड्राइंग को हम छोटी सी ड्राइंग पर किसकी हेल्प से ड्रॉ करते हैं, scale की हेल्प से ड्रॉ करते हैं। कोई भी बड़ी मशीन के बहुत बड़े-बड़े पार्ट होते हैं, उन बड़े-बड़े पार्टों को हम जब शो करते हैं, हम देखते हैं कि ये पार्ट तो आपका उसका भाई मोटरसाइकिल का है, या आपका कार का है, या आपका ट्रैक्टर का है, जिसका भी अदरवाइज होगा, तो उस पार्ट को आप ड्राइंग शीट पर देख सकते हैं, अच्छा ये तो भाई उसका पार्ट है, तो उसका जो साइज आपको दिखाई देगा, ऊपर scale लिखी होगी, वहां से आप समझ सकते हैं। तो किसकी हेल्प से कर रहे हैं ये हम सारी चीजें ड्राइंग, ड्राइंग शीट पर ड्रॉ, scale की हेल्प से। ठीक है, तो engineering Drawing में इसलिए एक विशेष महत्व बन जाता है आपका scale का, कि आप scale की हेल्प से कोई भी ड्राइंग ड्रॉ कर सकते हैं, चाहे वो बहुत बड़ी ड्राइंग हो या बहुत ही छोटी, बिल्कुल एक महीन सा तार हो, उसकी ड्राइंग को भी आप बहुत बड़ी करके दिखा सकते हैं। ठीक है, तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं। अब देखो एक फुल लेंथ की भी होती है, वो सारी बातें बाद में हम डिस्कस करेंगे। अभी हम यहाँ पर बात करते हैं scale. scale को हम बोलते हैं मापनी। ये चीजें समझ में आए जो मैंने यहाँ पर डिस्कस की, तो अब डेफिनेशन भी समझना जरूरी है, तो प्रॉपर रूप से लेक्चर में बने रहिएगा। हम यहाँ पर आपको ए टू जेड बिल्कुल बेसिक से सारी चीजें कवर करते चलेंगे। और साथ ही मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर आपको कंप्लीट engineering Drawing पढ़ाएंगे पूरी बेसिक से, और पूरी कंप्लीट हम यूट्यूब पर ही कवर करा देंगे। प्ले लिस्ट बनी हुई है, प्ले लिस्ट पर जाके आप वहां पर आपको लेक्चर मिलते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं यहाँ पर मापनी, मापनी यानी कि scale. ठीक है, तो हम यहाँ पर देखो एक छोटी सी डेफिनेशन है, मैं समझाऊंगा कि जो मैंने यहाँ पर लिखा भी है ना, मैं उसको भी डिस्क्राइब करता चलूंगा। देखो मैंने लिखा है यहाँ पर किसी वस्तु की ड्राइंग, ड्राइंग तो आप समझ गए होंगे, कोई भी वस्तु होगी ड्राइंग। वस्तु क्या है, वस्तु कुछ भी हो सकती है, कोई बिल्डिंग हो सकती है, कोई शहर हो सकता है, कोई देश हो सकता है, कोई मोटरसाइकिल का पार्ट हो सकता है, पूरी मोटरसाइकिल का आप ड्राइंग बना सकते हो, किसी ट्रक का पूरा आप ड्राइंग बना सकते हो, किसी ट्रांसफार्मर का आप पूरा ड्राइंग बना सकते हो। तो ये होती है वस्तु। किसी भी वस्तु की ड्राइंग को Drawing शीट, ड्राइंग शीट तो समझ गए, जैसा आपका चार्ट पेपर होता है ऐसे ही ड्राइंग शीट होती है, उससे अच्छी क्वालिटी की होती है, ठीक है। किसी वस्तु की ड्राइंग को ड्राइंग शीट पर अनुपातिक आकार में, कैसा अनुपातिक आकार, रेशियो होता है रिप्रेजेंटेटिव फ्रिक्शन, वो आगे हम आपको बताएंगे। अनुपातिक आकार में सुविधा अनुसार बनाने की आवश्यकता होती है, ठीक है। कोई भी वस्तु है उसकी ड्राइंग को हमें एक सुविधा अनुसार बनाने की आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि हम ड्राइंग ड्रॉ करेंगे ड्राइंग शीट पर तो हम समझ सकते हैं उसके पार्ट्स, कोई भी मोटरसाइकिल के पार्ट्स है वो सारे समझ सकते हैं कि कौन कौन से पार्ट्स मोटरसाइकिल के हैं, तो उनको हमें एक अनुपातिक आकार, अनुपातिक आकार जो हमने scale में माना यहाँ पर, यहाँ पर जो हमने scale में माना कि ए 10 मीटर बराबर 1 सेंटीमीटर या 1 एम एम, तो वो एक अनुपातिक आकार होता है, उसमें सुविधा के अनुसार बनाने की आवश्यकता होती है। अब देखो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने यहाँ पर लिखा है और जो मैंने आपको समझाया है, क्योंकि अत्यधिक बड़ी वस्तु, अत्यधिक बड़ी वस्तु जैसे कोई शहर, कोई बहुत बड़ा ट्रक, ठीक है, या रेलवे ट्रैक या रेलवे लाइन, सॉरी रेल रे, पूरी की पूरी ट्रेन, ठीक है, तो वो क्या होती है, पूरी वस्तु होती है। क्योंकि अत्यधिक बड़ी वस्तु की ड्राइंग, कोई बहुत अत्यधिक बड़ी वस्तु है उसकी ड्राइंग को ड्राइंग शीट पर वास्तविक या पूर्ण आकार में बनाना संभव नहीं है। सम, ये तो बात क्लियर है ना कि कोई भी अत्यधिक बड़ी वस्तु है उसकी ड्राइंग को ड्राइंग शीट पर उसके वास्तविक आकार में, जैसे आपको बोल दिया गया एक ट्रेन की ड्राइंग बनाइए पूरी, अब ट्रेन है आपकी कितनी, 100 मीटर या 150 मीटर लंबी, क्या 150 मीटर लंबी ड्राइंग, 150 मीटर लंबी ट्रेन की ड्राइंग आप उसके वास्तविक आकार में जो उसका एक्चुअल साइज है उस साइज में ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर सकते हैं? बिल्कुल संभव नहीं है, बिल्कुल भी संभव नहीं है। तो वही यहां पर बोला है कि वास्तविक या पूर्ण, वास्तविक या मतलब एक्चुअल, पूर्ण मतलब फुल साइज में बनाना संभव नहीं है। तो उसके लिए आपको किसकी आवश्यकता पड़ेगी, scale की आवश्यकता पड़ेगी। और तो वही बोला गया है, जैसे, जैसे हम यहां पर एक एग्जांपल में भी समझ लेते हैं, जैसे किसी बड़े शहर का नक्शा उसके वास्तविक या पूर्ण मापों में ड्राइंग शीट पर बनाना संभव नहीं है। यानी कि कोई भी बड़ा शहर है और उसका नक्शा बनाना है आपको उसके वास्तविक या पूर्ण साइज में ड्राइंग शीट पर बनाना संभव नहीं है। उसके लिए हमें किसकी आवश्यकता पड़ेगी, scale की। जैसे हम मानेंगे कोई भी शहर का नक्शा हमें बनाना है, किसी शहर का हमें नक्शा बनाना है, शहर आपका 1000 स्क्वायर किलोमीटर का है, 2000 स्क्वायर किलोमीटर का है, जितने का भी है, तो हम वहां मान लेंगे, जैसे हम मान लेंगे 100 किलोमीटर इजकल टू 1 एम एम के। तो अब हम जब हम उस ड्राइंग शीट पर, जब हम उस ड्राइंग शीट पर जब हम उस ड्राइंग शीट पर एक एम mm की ऐसी लाइन खींचेंगे तो ये प्रदर्शित करेगा 100 किलोमीटर को। जब हम इसको थोड़ा एक एम mm और आगे बढ़ाएंगे, दो एम mm तक बढ़ाया तो ये दो एम mm प्रदर्शित करेगा दो किलोमीटर को। तो ऐसे ही हम पूरे शहर के नक्शे को बना सकते हैं। किसमें कन्वर्ट करने के बाद, scale में कन्वर्ट करने के बाद पूरे शहर का नक्शा हम एक ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं, ये तो हो गई थी किसी बड़े शहर की। अब हम बात कर लेते हैं किसी छोटे छोटे पार्ट्स हो गए, छोटे छोटे पार्टों को ड्राइंग शीट पर हम दर्शाएंगे तो वो हमें दिखाई भी नहीं देगा, तो हमें उसे बड़ा करके दिखाना पड़ेगा, उसको बड़ा करके दिखाना पड़ेगा, समझे। यानी कि कोई भी मशीनरी के बहुत ही बहुत ही बिल्कुल एक एक दो दो एम एम के क्या है पार्ट्स है, उनको ड्राइंग शीट पर दर्शाने के लिए हम भी देखने में प्रॉब्लम होगी, तो उन छोटे पार्टों को हम बड़ा करके भी दिखा सकते हैं। देखिए आगे मैंने यहां पर लिखा है, इसी प्रकार, इसी प्रकार अत्यधिक छोटी वस्तु, अत्यधिक छोटी वस्तु, बहुत ही अधिक छोटी वस्तु है, अत्यधिक छोटी वस्तु जैसे घड़ी के पुर्जों आदि की, पुर्जे आदि के ड्राइंग को भी वास्तविक पूर्ण माप में ड्राइंग शीट पर बनाना संभव नहीं है। जैसे घड़ी के पुर्जे होते हैं बहुत छोटे छोटे, बहुत ही बड़ी बड़ी होते हैं, तो उन्हें उनके वास्तविक रूप में बनाना संभव नहीं है, क्योंकि बना भी हमने दिए तो वो हमें सही से दिखाई नहीं देंगे, ठीक है, <coughs> तो बनाना संभव नहीं है। तो ऐसे, उस ऐसे केस में हम क्या करते हैं, ऐसे केस में हम scale मानते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम scale भी पढ़ाएंगे, कौन कौन सी scale होते हैं वो भी हम अभी आगे आपको पढ़ाने वाले हैं। तो हम यहाँ पर scale मान लेते हैं। जैसे मैंने मान लिया कि एक M M is equal to ten centimetre के, एक एम एम यानी कि जो घड़ी के पार्ट है, वास्तविक पार्ट ये है, और उसको मैंने टेन सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया। तो जब मैं टेन सेंटीमीटर यहाँ तक टेन सेंटीमीटर की लाइन ऐसे खींचूंगा तो टेन सेंटीमीटर यहां से लेके यहां तक है, तो ये मेरा घड़ी के पार्ट is equal to कितना है, वन एम एम, यानी कि मैंने वन एम एम दिखाया है घड़ी का पार्ट। तो इसके लिए हमें ऊपर दिखानी पड़ती है। तो ये हो गई आपकी कि छोटे को हम बड़ा करके दिखा सकते हैं और बड़े भाग को हम छोटा करके दिखा सकते हैं। किसकी हेल्प से, scale की हेल्प से, जब कोई हम ड्राइंग ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं, यहां पर आगे देखते हैं, आगे हमने क्या लिखा है, अतः वस्तु की ड्राइंग को ड्राइंग शीट पर, देखो इंपॉर्टेंट है ये, ये पॉइंट भूलना मत, ये, ये भी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बता रहा हूं। अतः किसी वस्तु की ड्राइंग को ड्राइंग शीट पर उचित मापों में बनाने के लिए, उचित माप जो उसका एक्चुअल माप है, उचित का मतलब जो उसका एक्चुअल माप है, बनाने के लिए उचित मापनी का ही प्रयोग किया जाता है। उचित मापनी का ही यानी कि एक्चुअल मापनी का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे समझो एक्चुअल कुछ ड्राइंग ऐसी होती है कि उनमें हमें scale मारने की जरूरत ही नहीं होती, कुछ ड्राइंग ऐसी भी तो होती है भाई जिसमें हमें scale मारने की जरूरत ही नहीं होती, वो ड्राइंग शीट पर आराम से दिखा सकते हैं। जैसे ये, ये एक मार्कर है, ये इसका एक्चुअल साइज है, इस मार्कर का एक्चुअल साइज है। अब इस मार्कर को मुझे ना तो बढ़ाने की जरूरत है ना घटाने की जरूरत है, भाई इतना ही बना दूं। तो ये होता है उचित माप पर ही और उचित ड्राइंग, उसी एक्चुअल माप में ही उसकी ड्राइंग बना देना, ठीक है, उसके एक्चुअल माप में ही उसकी ड्राइंग बना देना। कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जैसे आपका मोबाइल फोन होगा, मोबाइल फोन होगा, मोबाइल फोन की आप ड्राइंग डायरेक्ट ड्रॉ कर दो, बाहर से, बाहर के बात कर रहा हूँ मैं, इनर पार्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, बाहर के पार्ट को डायरेक्ट ड्राइंग ड्रॉ कर दो, क्योंकि उसका हम एक्चुअल माप ही ड्राइंग शीट पर दिखा सकते हैं, क्योंकि वो हमारी ड्राइंग शीट पर सही तरीके से आ सकता है और सही तरीके से दिख भी सकता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे मापनी। आपकी मापनी कौन कौन सी मापनी होती है, ये तीन हमने पढ़ा है, तीन ही मापनी आपकी होगी। देखो नंबर एक, पहले हम मापनी की बात करेंगे। नंबर एक मापनी आपकी लघुकरण मापनी यानी कि रिड्यूसिंग scale. कैसी? लघुकरण मापनी यानी कि रिड्यूसिंग scale, ठीक है। जब बड़ी वस्तुओं को हम छोटा करके दिखाते हैं तो वहां पर हम कौन सी मापनी का प्रयोग करेंगे? लघुकरण मापनी, रिड्यूसिंग scale का। जैसे बड़ी वस्तुओं के लिए, बड़ी वस्तुओं के लिए हम कौन सी मापनी का प्रयोग करेंगे? लघुकरण मापनी का प्रयोग करेंगे, रिड्यूसिंग scale, क्योंकि हमें बड़े पार्टों को रिड्यूस करना है। रिड्यूस मतलब छोटा करके दिखाना है। बड़े पार्टों को छोटा करने के लिए हमें कौन सी scale का प्रयोग करेंगे? रिड्यूसिंग scale. scale ध्यान रखना, तीन, तीन scale होती है आपकी, फिर आगे हम आगे लेके चलेंगे, आपको सारी चीजें कवर करते चलेंगे। और देखो scale में से आपका टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, कंफर्म है, टेन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा ही आएगा। कौन कौन सी scale होती है वो भी हम आपको पढ़ाएंगे। टेन मार्क्स का देखो, ठीक है, यानी कि ये तो हो गए इसके पार्ट। जब आगे कौन कौन सी scale आपको आएगी सीखने के लिए वो भी हम सिखाएंगे। देखो बड़े पार्टों के लिए हम कौन सी scale का प्रयोग करते हैं? रिड्यूसिंग scale, लघुकरण मापनी, यानी कि बड़े भाग की ड्राइंगों को, बहुत बड़ी बड़ी ड्राइंगों को छोटा करके दिखाने के लिए वहां पर हम इसका प्रयोग करेंगे रिड्यूसिंग scale. रिड्यूसिंग कैसे होता है? जैसे, जैसा आपका हंड्रेड किलोमीटर इजकल टू आपने सौ कर दिया ओनली वन सेंटीमीटर में या वन एम एम में, वन सेंटीमीटर या वन एम एम में कुछ भी आप हो सकता है, ठीक है। ऐसे ही दूसरी कौन सी होती है? छोटी वस्तुओं के लिए, छोटी वस्तुओं के लिए हम कौन सी scale का प्रयोग करते हैं? वर्धमान मापनी। वर्धमान मापनी यानी कि लार्जनिंग, एनलार्जिंग scale. वर्धमान मापनी, अनलार्जनिंग scale. अनलार्जनिंग यानी कि छोटी वस्तुओं को लार्ज करके दिखाना। इंक्रीज भी क्या बोल सकते हो आप, इंक्रीजिंग scale भी बोल सकते हो। अनलार्जनिंग scale की जगह आप इंक्रीजिंग scale भी बोल सकते हो वर्धमान मापनी को, यानी कि छोटी वस्तुओं को बड़ा करके दिखाना। जैसे एक एम एम इजकल टू आपने मान लिया एक एम एम का वास्तविक, वास्तविक साइज है उस वस्तु का, एक एम एम उसका वास्तविक साइज है वस्तु का, आपने उसको फाइव सेंटीमीटर के बराबर मान लिया कि एक एम फाइव सेंटीमीटर आप खींचोगे तो एक एम एम, ठीक है। तो छोटी वस्तुओं को बड़ा करके दिखाएंगे हम अनलार्जिंग यानी कि इंक्रीजिंग scale से, लघुकरण मापनी छोटी बड़ी वस्तु को छोटा करके दिखाना। अब देखो तीसरा क्या होता है, तीसरी होती है फुल साइज scale. तीसरी क्या होती है? फुल साइज scale. कैसी? Full size scale. Full size scale कैसा होता है? यही इसका वास्तविक माप है, यही इसका वास्तविक माप है, और वास्तविक माप को ही आपने ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर दिया, वो फुल साइज scale होती है। यानी कि एक एम दस सेंटीमीटर की आपका वास्तविक माप है और दस सेंटीमीटर की आपने ड्राइंग शीट पर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। यानी कि समझे मेरी बात, फुल साइज scale क्या होती है? सेम साइज की माप ड्राइंग वस्तु को ड्राइंग शीट पर सेम साइज में ही ड्रॉ करना, ठीक है। सेम साइज की वस्तु को सेम साइज में ही ड्राइंग शीट पर ड्रॉ करना, वो होती है आपकी फुल साइज scale. तो देखो यहां पर मैंने लिखा भी है, ड्राइंग शीट के अनुकूलन वस्तु की ड्राइंग वास्तविक मापों में ही बनाने के लिए, ठीक है, यानी कि ड्राइंग शीट पर उसके अनुकूलन वस्तु की ड्राइंग को वास्तविक मापों में ही बनाने के लिए हम फुल साइज scale प्रयोग की जाती है, ठीक है। कैसे के लिए हम कैसी फुल साइज scale प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा है, ये आपको समझना जरूरी है, क्योंकि इसके बाद आपको रिप्रेजेंटेटिव फ्रिक्शन नेक्स्ट लेक्चर में हम लेके आएंगे। रिप्रेजेंटेटिव फ्रिक्शन निरूपक भिन्न क्या होती है, वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसका फॉर्मूला आएगा, वो आपको सीखना जरूरी है, क्योंकि रिप्रेजेंटेटिव फ्रिक्शन अलग सा फॉर्मूला भी पूछ लिया जाता है और आपको डेफिनेशन भी, और उसी की हेल्प से आप सारी ड्राइंग ड्रॉ करेंगे। और कौन कौन सी ड्राइंग आपको ड्राइंग ड्रॉ करनी है, कौन कौन सी आपके पास scale है, वो भी हम आगे कवर करेंगे, ठीक है। देखो अभियांत्रिकी आरेखन, अभियांत्रिकी आरेखन क्या होता है? Engineering drawing. अभियांत्रिकी आरेखन मतलब engineering Drawing. अभियांत्रिक आरेखन में मापनी की उपयोगिता महत्वपूर्ण है, वो तो चीज आप समझ ही गए हैं कि अभियांत्रिकी आरेखन यानी कि engineering Drawing में मापनी यानी कि scale की उपयोगिता महत्वपूर्ण है, ये तो चीज आप समझ गए क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है। मापनी के द्वारा ही, मापनी के द्वारा ही वस्तु की वास्तविक माप, वस्तु की वास्तविक माप को काल्पनिक माप में दर्शाते हैं। किसकी? मापनी के द्वारा ही, जो हम scale है, scale के द्वारा ही वस्तु की वास्तविक माप को हम काल्पनिक माप में बदल देते हैं। कैसे? कि आपने एक शहर का नक्शा बनाना है, वो तो वास्तविक है, बट आपने उसे एक ड्राइंग शीट पर छोटे से भाग में दिखा दिया कि ये शहर का नक्शा है, तो वो कैसा हो गया, उसका काल्पनिक माप हो गई। वो उसकी कैसी माप हो गई, काल्पनिक माप। तो आपने वास्तविक माप को काल्पनिक माप में किसकी हेल्प से दर्शाते हैं, मापनी की हेल्प से दर्शाते हैं, ठीक है। तो ये था आज का scale का लेक्चर। इसके बाद scale में हम चलेंगे, आपको रिप्रेजेंटेटिव फ्रिक्शन पढ़ाएंगे, उसके बाद कौन-कौन सी आपके पास आपके सिलेबस में scales है वो सारी डिस्कस करेंगे, और हम आपको फिर इनकी ड्राइंग सिखाएंगे कि ड्राइंग कैसे आपको इनकी बनानी है, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को अपने दोस्तों के पास शेयर करें, चैनल को Subscribe करें और Like करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, अभी के लिए thank you.